Hello everyone, this is Chandan Ganotra, your favorite Jugadu sir for NEET Physics here at VEDANTU NEET Made EJEE. आप सोच रहे होंगे कि sir why do you call yourself as jugaadu sir? तो मैं एक बार बता दूं, बहुत सारे मेरे सात इयर्स के एक्सपीरियंस से मुझे ये तो इतना मालूम पड़ गया है कि जो भी नीट एस्पिरेंट्स होते हैं उनको फिजिक्स से थोड़ा-थोड़ा डर लगता है। And one of the major reason is क्योंकि उनकी मैथ्स नहीं होती तो it becomes a little tricky for them to visualise physics. तो आज learning by doing lab by Chandan Ganotra sir आपके लिए हाजिर है। तो अब इसमें करना क्या है, एक बहुत सिंपल सी एक एक्टिविटी मैं आपको करके दिखाऊंगा और ये एक्टिविटी आप कहीं ना कहीं आपको free body diagram, normal reaction, weight, इन सबसे रिलेटेड है। तो चलिए without wasting any more time let us get started. तो सबसे पहले तो मैंने एक वेइंग बैलेंस ले लिया, राइट। वेइंग बैलेंस को मैं यहां पर एक किसी भी, अ, स्ट्रक्चर पर रख देता हूं, दिख रहा है सबको, राइट। ये एक वेइंग बैलेंस है, सिंपल सा वेइंग बैलेंस, इसको ऑन कर देते हैं, राइट। जैसे ही ऑन किया इस पे यहां पर weight दिखने लग जाएगा, ठीक है। इस पर यहां पर ऑन कर दिया, ठीक है। अब आपको जैसे यहां पर दिख रहा है कि इसकी रीडिंग फिलहाल अभी जीरो है। अब इसके ऊपर मैं एक बकेट ऑफ वाटर बकेट रखता हूं, जिसके बाद में मैं इसमें पानी भरूंगा। सबको समझ आ रहा है? एक बकेट ले लिया जिसके अंदर मैं पानी भरने वाला हूं, ठीक है। अभी भी जीरो, नॉर्मल, थोड़ा सा weight बढ़ गया होगा, देखते हैं कितना weight हो गया, ठीक है, जीरो ही है, राइट। बहुत हल्की सी, अ, एक बकेट ऑफ वाटर ले लिया। चलिए अब इस बकेट ऑफ वाटर में मैं पानी भरूंगा, देखते हैं अब कैसे करना है। अब एक एक करके, आह, बहुत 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 बहुत, चलिए अब इसके अंदर धीरे धीरे से पानी भरते हैं। चलिए जैसे ही पानी भरेंगे weight बढ़ने लगेगा। इसमें तो कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है ना। जैसे पानी भरेंगे weight बढ़ने लगेगा, जैसे आपको दिख भी रहा होगा, right. As I am filling the water the weight is getting increase, दिख रहा है ऊपर स्क्रीन पे, the weight is getting increased. चलिए तो अभी एक बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज मैं करने वाला हूं, राइट। weight यहां पर बढ़ रहा है, ठीक है। चलिए तो अब इसके अंदर पूरा ही पानी पलट देते हैं, आराम आराम से, क्या पलटे, पूरा ही पानी पलट देते हैं आराम से। ओ ये थोड़ा रिस्की लग रहा है, थोड़ा सा रिस्की लग रहा है, नहीं नहीं नहीं, नीचे मैंने थोड़ी बुक्स वुक्स भी रख रखी है, वो भीग जाएंगी, तो आराम से ही करते हैं, ठीक है। Let's do it very very carefully, right. पानी इसमें थोड़ा ज्यादा इसलिए भरना है क्योंकि मतलब अभी जो एक्सपेरिमेंट है आपको समझ आएगा कि पानी क्यों ज्यादा भरना है। चलिए थोड़ा सा ज्यादा भरेंगे काफी रहेगा, and I think it is fine, it is more than enough. चलिए तो यहां पर हमने अपना पानी, मतलब बेसिकली इसके अंदर पानी भर दिया है। अब यहां पर आप क्लोजली रीडिंग नोट कर लीजिए, जैसे मेरी रीडिंग यहां पर कितनी आ रही है, यहां पर लाइट थोड़ी सी ज्यादा है, जैसे आपने रीडिंग नोट कर ली, ठीक है।
अब ये जो रीडिंग आपकी आ रही है, अब ध्यान दीजिएगा, जैसे मैं पानी के अंदर हाथ डालता हूं, do you think the reading will remain the same, will the reading increase और विल द रीडिंग डिक्रीज? बताइए फटाफट। To all my future doctors, आप कल को इंडिया के बेस्ट मेडिकल कॉलेजेस में पढ़ने वाले हो, देश का नाम रोशन करने वाले हो, राइट? बताइए, छोटा सा लॉजिकल चीज, अब पानी के अंदर मैं जैसे हाथ डालता हूं, do you think the weight will increase, decrease और रिमेन द सेम? चलिए करके देखते हैं। तो जैसे ही मैंने पानी के अंदर हाथ डाला, ध्यान दीजिए, द weight is increasing, जैसे ही बाहर निकाला द weight is decreasing. तो ऐसा क्यों हुआ? Why do you think this is happening? अब इसको मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर लेता हूं। तो बेसिकली हो क्या रहा है, what is actually happening is कि ये जो, अ, अ, weight है, राइट, ये जो, अ, वेट वेट वेट, हाँ, तो चलिए मैं अब आपको एक्सप्लेन कर लेता हूं with the help of a basic thing. तो ये जो weight है ये क्या है, वेइंग बैलेंस आपका क्या मेजर कर रहा है? ये आपका एमजी मेजर नहीं कर रहा, ये आपका रिएक्शन मेजर कर रहा है, रिएक्शन, रिएक्शन मेजर कर रहा है। तो जैसे ही अब आपने पानी के अंदर हाथ डाला, राइट, तो यहां से एक और आपको एक रिएक्शन फोर्स मिला, राइट, पानी की तरफ से बॉयंट फोर्स की वजह से एक रिएक्टिव फोर्स मिला, वही इसमें ऐड हो जाता है। तो बेसिकली जो फाइनल weight है आपका वो बढ़ जाता है। जैसे इसके अंदर मैंने ऐसे किया तो एक रिएक्शन फोर्स और बढ़ गया, जिसकी वजह से मेरा weight बढ़ जाता है, राइट, वेइंग बैलेंस में weight बढ़ जाता है। जैसे ही बाहर निकाला weight घट जाता है, मतलब बाहर निकाल रहा हूं weight घट जा रहा है और वापस सेम आ जा रहा है। So that was a quick concept. Comment section में बताओ कैसा लगा और do you want me to create such similar visualising learning by doing lab models for any other tricky concept जिसमें आपको कंफ्यूजन होता है। Stay safe, stay healthy, bye bye.